प्लेसेंटा प्रीब्या, टूड़े टॉपेक इज प्लेसेंटा प्रीब्या, प्लेसेंटा क्या होता है, प्लेसेंटा एक चैनल का काम करता है, जो मा और बेबी को आपस में जोडता है, क्योंकि जो मा का न्यूटिशन होता है, ऑक्सीजन होता है, खाना होता है, वो प्लेसे उया अंब के नीचे विण होता है लेकिन 1day 2% में यह कभी कभी इतना नीचे होता है कि बिल्कुल नजदीक पर लेता है या जो शीवेर केसेस होते हैं यो टाइब 4 प्लेशन प्रीविया होता है उसमें यह विसकी बज़े से कभी-कभी डिलीबरी प्रोग्लम आसकती है मां को bleeding भी हो सकती है तो बहुत सारे complication भी हो सकते हैं यह हम details में आज की वीडियो में जाएंगे प्लेसंटा प्रीविय के क्या कारण हो सकते हैं आज हम यह discuss करेंगे सबसे पहले जो कारण है वह अगर मां का पहली बार सेक्षन हुआ है सी सेक्षन होता है तो क्या होता है जब सी सेक्षन लोर सेग्मेंट में यूटस के लोर सेग्मेंट में सी सेक्षन किया जाता है तो जब हो हील होता है तो उसमें इलास्टिक और कोलेजन बढ़ जाता है जिसकी बज़े से जब नेस्टम लेडि मां बनती है त उसमें प्लेसेंटा लोई सेगमेंट में JT में इंप्लांट होने की पॉसिबिलति बढ़ जाती है क्योंकि सब्सक्राइब में ब्ल्रीड सप्लाई ज़्यादा होती है एलास्टिक फाइबर और कोलेजन फाइबर जयादा होती है तो इस cases में placenta previa के chances बढ़ जाते हैं Multiple gastration, अगर twin pregnancy है, टिप्लेक pregnancy है, तो भी placenta previa के chances बढ़ जाते हैं इसी तरह से multiparity है, अगर मां का ये तीस्ता ये चौथा बच्चा है, तो बार-बार placenta जब implant होता है, तो नीची के lower segment में भी implant होने के chances बढ़ जाते हैं अगर किसी lady के uterus में नीचे fibride या रसोली होती है, muscles के में रसोली होती है, तो भी placenta previa की possibility बढ़ जाती है प्लेसेंटा previa में normally कोई भी symptom दिखाई नहीं देता है, इसमें कभी-कभी तीसरे मैने में patient को bleeding दिखाई देती है इस bleeding में क्या होता है, यह bleeding sudden होती है, और rest करते समय होती है, patient को अचानक bleeding हो चाती है, जैसे patient सो रहा है, तो वो देखता है कि इसको अचानक से bleeding शुरू हो गई, जिसका भी कोई भी कारण होता है, cause less bleeding होती है, और यह अगर bleeding दो तीन बार हो जाती है, recurrent bleeding होती है, तो mother को hemoglobin क कमी हो सकती है, mother को admit कराना पड़ सकता है, दूसरे तीसरे बार अगर यह bleeding होती है, तो mother को bad rest की advice दिया जाता है, और उसे कभी-कभी admit करने की भी जरूवत पड़ सकती है, यह bleeding painless होती है, इसमें कोई भी दर्द नहीं होता है, Placenta previa के 4 types हो सकते हैं, इसमें जो पहले 2 types होते हैं, टाइप 1 और type 2, यह minor क्यलाते हैं और type 3 और type 4, major क्योंकि यह ज्यादा patient को problem आती है, type 1 placenta previa में क्या होता है जो placenta होता है ऑर इसमें बेबी को कोई भी upgrades नहीं पहुचता है ना ही माँ कोई problem आती है यह इसमें delivery भी नॉरॉश हो जाती है और यह गोई बेती में चाहि програм को ठ्रक्राव को करा है टाइब 2 प्लेसेंटा प्रीविया में यह प्लेसेंटा का जो लोर सेगमेंट है वो आस तक पहुच जाता है टाइब 2 इसमें प्लेसेंटा इंटरनल आस तक नहीं पहुचता है लेकिन उसके मार्जिन को टच करता है इसलिए इसे मार्जिनल प्लेसेंटा प्रीविया कहते हैं टाइप 1 और टाइप 2 यह माइनर होते हैं, इसमें पेसेंट और बेबी को ज्यादा कोई नुकसान नहीं पहुचता है, लेकिन जो टाइप 3 और टाइप 4 होते हैं, बहुत डेंजरस होते हैं, टाइप 3 प्लेसंटा प्रीविया में प्लेसंटा औस को पार्सली कवर करता है, प करते हैं तो अभी-कभी पीवी ग्यामिनिशन करते समय भी ब्लीडिंग हो सकती है ऐसे पेसिंट को बहुत ज्यादा एंटी-पार्टम हम्रेज का खत्रा बना रहता है क्योंकि उनका प्लेसंटा और सर्विक्स के मूँ पे पहुंच जाता है कॉम्प्लिकेशन अप्लेसंटा प्रीविया नमर बन माल प्रेजेंटेशन जब यूटस के लोर सेग्मेंट में प्लेसंटा इंप्लांट होता है तो बेवी के हैड को नीचे आने में प्रावलम हो सकती है तो बेवी का हैड साढ़े आट मेने पे जो नीचे पैल्विस में फि Pretum Delivery, Placenta Previa में बैजनल ब्लीडिंग होनी की वज़य से, समय से पहले, delivery हो सकती है, या normal delivery होना मुस्किल होता है, तो baby की delivery operation से भी करानी पड़ सकती है. No.3, Inhabitable Bleeding. कोई भी प्लेसेंट अप्लीविय होता है उसमें थोड़ा सा एमाउन तो ब्लड जाता ही बैजैनल ब्लीडिंग होती है और ये एंटी पार्टम एमरेज का एक कारण बन सकता है अगर आपको मेरे वीडियो से थोड़ी सी भी जानकारी मिलती है तो इसे लाइक एंड शेयर कर लीजीगा थैंक्स पार वाचिंग इस्टे हेल्जी इस्टे सेफ